हेलो दोस्तों, कैसे हैं? मैं amar sir स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल gravity क्लासेस में। बच्चों, जैसा कि आपने थंबनेल देखा होगा, आज का जो हमारा बुक है वो है S L loney. आज हम इस बुक का रिव्यू करेंगे। हम बताएंगे कि ये बुक क्यों पढ़ना चाहिए, क्यों नहीं पढ़ना चाहिए, किसके लिए फ़ायदेमंद है और ये आपके लिए कैसे फ़ायदेमंद है और कितना उपयोगी है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, लास्ट तक देखिए तो आपको पता चलेगा कि क्यों ये बुक आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो चलिए बातों को यहीं समाप्त करते हैं और अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। बच्चों, सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि ये है हमारी बुक आज की S L loney, राइट। ये बुक का कवर है और काफ़ी कलरफुल है और ये बुक की साइज़ जो है ना नॉर्मल बुक से थोड़ी छोटी है। यस, छोटी भी है और पतली भी है। इस बुक को पब्लिश किया है अरिहंत पब्लिकेशन ने। यस बच्चों, अरिहंत बहुत ही जाना माना पब्लिकेशन है और वो बहुत सारे अच्छे बुक्स को पब्लिश करती है। अब थोड़ी सी बात कर लें इसके राइटर S L loney की। S L loney एक फॉरेन राइटर है और वो एक मैथ्स के प्रोफेसर थे और उनका जन्म 1860 में हुआ था और उनकी मृत्यु 1940 में हुआ था। मतलब अगर हम देखें तो आज से लगभग डेढ़ सौ साल पहले। बच्चों, ये बुक काफ़ी ही पुरानी है। लगभग ये बुक को आज सौ साल पूरे होने जा रहे हैं, हंड्रेड ईयर। यस, यस बुक ने लगभग हंड्रेड ईयर कंप्लीट कर लिया है। ये जो बुक्स आती है ना, वो क्लासिक टेस्ट सीरीज में आती है। अब क्लासिक बुक्स क्या होते हैं? वो बुक्स जो बहुत पहले लिखा गया है एंड ऑब्वियसली अगर वो आज भी आ रहा है तो वो कहीं ना कहीं बेस्ट बुक रहा होगा, कहीं ना कहीं उसका कंटेंट अमेजिंग रहा होगा, बहुत ही बढ़िया रहा होगा। तो इंडिया में इस तरह के बुक्स को अभी अरिहंत पब्लिकेशन ला रहा है और इस क्लासिक बुक के अंदर जो क्लासिक सीरीज़ है उसमें कई बुक्स आ रहे हैं। मैं कुछ नाम बता दे रहा हूँ जो इस बुक के पीछे दिया हुआ है। हायर अलजेब्रा हॉलैंड नाइट, ये भी एक फॉरेनर राइटर थे, बहुत अच्छी बुक है और मैं इसकी भी जल्दी ही आपके लिए लेकर आऊँगा रिव्यू, ठीक है ना। Problem in mathematics, S L Loney, और आई ए मॉरन, ये हो गया आपका केमिस्ट्री का, ईरोडोव फिजिक्स का बहुत ही फेमस बुक है। ये सब जो है वो क्लासिक्स सीरीज़ में आती है। चलिए, तो ये तो छोटी मोटी थोड़ी सी राइटर की हिस्ट्री हो गई और इस बुक के बारे में हो गया। अब इस बुक की कंटेंट की बात करते हैं। तो देखिए, ऐसे तो इन्होंने एस एल लोनी साहब ने बहुत सारी बुक्स लिखे हैं, बहुत सारी बुक्स लिखा उन्होंने, लेकिन इंडिया में जो फेमस है, जो इंडिया में बहुत ज़्यादा चलती है, वो दो बुक्स हैं एलेवन ट्वेल्थ के बच्चों के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं या मैथ्स को पढ़ रहे हैं, राइट। दो बुक है, एक तो आता है कोऑर्डिनेट का और एक आता है ट्रिग्नोमेट्री का, और मेरे पास जो बुक है वो प्लेन ट्रिग्नोमेट्री है। तो ये दो बुक बहुत ही फेमस है इंडिया में, राइट। ये जो बुक है क्लासिक बुक है, इसका मतलब ये किसी एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग तैयार नहीं किया गया है। आप ये मत सोचना कि इसको पढ़ के आईआईटी क्रैक करना है या इसको पढ़ के कोई और बड़ा एग्ज़ाम निकालना, नहीं। ये बुक आपको सिर्फ उस टॉपिक में कॉन्सेप्ट देगा, एक हायर लेवल तक ले जाएगा, आपको मैथ्स के बारीक से बारीक कॉन्सेप्ट से आ, आपको रूबरू कराएगा, आपको हर बारीकियों को समझाएगा और जो क्वेश्चन के स्टैंडर्ड रहेंगे वो बहुत ही लाजवाब रहेंगे। तो ये बुक सिर्फ उनके लिए है जो अपने मैथ्स के कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, जो मैथ्स को प्यार करते हैं, जो मैथ्स को एंजॉय करते हैं। सिर्फ आईआईटी के लिए अगर आपने ये बुक ख़रीदा है तो ये बुक आपके लिए नहीं है, क्योंकि ये जो बुक है इसको आप समुद्र मान लीजिए और एग्ज़ाम को आप छोटी-मोटी नदी मान लीजिए। तो अगर आपको छोटा सा टारगेट है तो बहुत सारे बुक्स आते हैं, बहुत अकॉर्डिंग टू आईआईटी के सिलेबस, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है उसके अकॉर्डिंग बहुत सारे बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं, आप उसको फॉलो कर लीजिए और इजीली आप क्रैक कर लीजिएगा। लेकिन अगर आपको सीखना है, आपको जानना है, आपको मास्टर बनना है, देन ये क्लासिक्स बुक का यूज़ करें। इस टाइप्स के बुक्स को मैं हमेशा कहता हूँ एग्ज़ाम के लिए नहीं बना है, राइट। अब रेसनिक हैलिडे हो गया, इरोडोव हो गया, एस एन लोनी हो गया, हॉल एंड नाइट हो गया, ये सारे बुक्स सिर्फ सिर्फ और सिर्फ नॉलेज के लिए बना है। और आपके पास नॉलेज है तो ऑब्वियसली बेटा आप आराम से किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो, किसी भी सिलेबस को बहुत जल्दी पूरा कर सकते हो, अकॉर्डिंग टू पैटर्न आप पढ़ सकते हो। तो पहले आप अपने नॉलेज को गेन करें, नॉलेज को स्ट्रॉन्ग करें।
इसमें जो बुक है उसमें जो टॉपिक्स हैं वो सारे ट्रिग्नोमेट्री के हैं और इसमें करीब करीब ट्वेंटी वन टॉपिक्स हैं और इसमें नंबर ऑफ़ पेज जो है वो टू फिफ्टी है। काफ़ी छोटी बुक है और काफ़ी सिंपल है। इसमें एग्जांपल्स दिए गए हैं और साथ में क्वेश्चंस भी है। क्वेश्चन का स्टैंडर्ड बहुत ही अच्छा है और ऑब्वियसली थ्योरी भी बहुत कुछ समझाने की कोशिश की गई है, बट मुझे लगता है कि स्टूडेंट को थ्योरी समझने में काफ़ी दिक्कत होगी, बहुत ही समस्या होगी। तो अगर आप थ्योरी को समझना चाहते हो, थ्योरी को सीखना चाहते हो तो आप बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियोस अवेलेबल हैं, आप उसको देख सकते हो। बहुत ज़्यादा आप जल्दी थ्योरी सीख जाओगे और एप्लीकेशन के लिए, प्रैक्टिस के लिए, कुछ सीखने के लिए इस बुक को आप फॉलो कर सकते हैं। इस बुक की जो प्राइस है वो बहुत ही इकोनॉमिकल है, बहुत ही सस्ता है। ये एटी फाइव रुपीज़ इसकी प्राइस है और आप इसको कहीं से भी ख़रीद सकते हो, अमेजन पे, फ्लिपकार्ट पे, ऑनलाइन, ऑफलाइन कहीं भी ये बुक अवेलेबल है। आप इस बुक को खरीद खरीद सकते हो। तो आखिरी में फिर से बोलना चाहूँगा कि वो बच्चे जो किसी एग्ज़ाम को टारगेट करके ये बुक ख़रीद रहे हैं तो प्लीज़ ना ख़रीदें, ना पढ़ें, या वो बच्चे जिनके पास समय कम हो और समय की कमी है वो भी ना पढ़ें। वही और सिर्फ वही बच्चे पढ़ें जो अपने मैथ्स को एंजॉय करते हैं, वो कुछ सीखना चाहते हैं, वो मैथ्स की ऊंचाइयों को छूना चाहते हैं, वो उस बुक को फॉलो करें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो यार सब्सक्राइब करो, कमेंट करो एंड शेयर करो। साथ ही साथ मैं आप लोगों को online, offline physics and mathematics की क्लासेस देता हूँ। अगर कोई भी बंदा मुझसे ऑनलाइन पढ़ना चाहता है तो वो मुझे मैसेज कर सकता है, मेरे नंबर पे टेक्स्ट कर सकता है और मैं उम्मीद करूंगा कि आपको बेस्ट से बेस्ट दे सकूं, अच्छा से अच्छा पढ़ा सकूं। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से नए वीडियो में एक नए बुक के साथ, एक नए रिव्यू के साथ। चलिए bye bye bye, thank you.